तो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में आपका welcome है। आज हम पढ़ेंगे human respiratory system के बारे में। Respiration क्या होता है और Respiration कितने types का होता है, ये हमने हमारी पिछली वीडियो में किया था, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहाँ से जाकर Respiration के बारे में जान सकते हैं। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हमारा human respiratory system.
तो Respiratory system के बारे में जो है डिटेल में पढ़ने से पहले रफली पढ़ लेते हैं। मैं आपको बताता हूँ क्या होता है जब हम जो है ब्रीथ लेते हैं या सांस लेते हैं। तो क्या होता है, जब हम सांस लेते हैं तो जो एयर है, ऑक्सीजन, वो नोस्ट्रिल्स से होती हुई जो है lungs तक पहुंचती है। एंड then lungs में brochi ब्रोंकियोल्स से होती हुई पहुंचती है alveoli तक। तो अब alveoli में क्या होता है, जो ऑक्सीजन है वो ब्लड में मिक्स की जाती है एंड कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसको, जो हमारी कार्बन डाइऑक्साइड है उसे वापस से ब्रोंकियोल्स, brochi, lungs से होते हुए नोस्ट्रिल्स के थ्रू जो है वो बॉडी से बाहर निकाल दिया जाता है। एंड then इस ऑक्सीजन को जो ब्लड में मिक्स की है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो हमारा होगा, उसको पहुंचाया जाता है हार्ट तक। तो ये था हमारा Respiration सिस्टम। तो चलिए अब डिटेल में पढ़ते हैं। तो जो human respiratory system है, ये ए पेयर ऑफ lungs, दो जो lungs हैं हमारे, उनसे मिलकर बना होता है, जिसमें जो है काफ़ी कई तरह की ट्यूब्स जो हैं जो कि अटैच होती हैं नोस्ट्रिल्स के थ्रू। अब नोस्ट्रिल्स की बात की जाए तो नोस्ट्रिल्स हमारे जो हैं वो दो नोस्ट्रिल्स होते हैं जो कि एयर के लिए एक पैसेज का काम करते हैं lungs तक पहुंचाने के लिए एयर को। और नोस्ट्रिल्स की जो इनर लाइनिंग है उसमें कुछ हेयर्स होते हैं और साथ ही होता है म्यूकस। तो ये म्यूकस और हेयर, जो म्यूकस और हेयर है, ये जो हम एयर को जो इनहेल करते हैं, जब हम ब्रीथ या सांस लेते हैं तो एयर को जो इनहेल करते हैं तो ये म्यूकस और हेयर जो है ये डस्ट पार्टिकल को जो है फिल्टर करने का काम करते हैं। साथ ही जो एयर है वो जब म्यूकस और हेयर से जो है पास होती है तो ये थोड़ी वार्म भी हो जाती है, यानी थोड़ी गर्म भी हो जाती है। नोस्ट्रिल्स के बाद आता है फेरिक्स। फेरिक्स जो है ये नोस्ट्रिल्स नेज़ल कैविटी के बाद जो है स्टार्ट होता है और फेरिक्स के बाद आता है लैरिंग्स। ये दोनों ही जो है एयर को पैसेज देते हैं कि वो lungs तक पहुँचे।
और साथ ही लैरिंग्स को जो है वॉइस बॉक्स के नाम से भी जाना जाता है। तो जो एयर है वो नेज़ल पैसेज, फेरिंग्स, लैरिंग्स से होते हुए पहुंचती है trechea तक। तो trechea क्या है? trechea जो है रिंग ऑफ कार्टिलेज, फिगर में यहाँ शो हुआ दिखाया हुआ है, रिंग ऑफ कार्टिलेज से जो है मिलकर बना होता है। और ये जो रिंग लाइक स्ट्रक्चर है, कार्टिलेजिनस रिंग, ये एयर की एब्सेंस में trechea को कोलैप्स होने से बचाता है। Then trachea से होती हुई जो एयर है वो पहुंचती है ब्रोंकाई तक। तो ब्रोंकाई जो है इसके अभी एक पेयर होता है हमारे पास ब्रोंकाई का, जो कि वन ब्रोंचस, ब्रोंकाई का जो पेयर है ये ब्रोंचस के थ्रू जो है एक एक लंग, जैसे हमारे lungs के पेयर है तो एक ब्रोंचस एक लंग में, राइट। अब आगे जो ब्रोंकाई है ये फर्दर कनेक्ट होता है, जो एयर है वो हमारी ब्रोंकाई से होती हुई ब्रोंचियोल्स तक पहुंचती है। अब ब्रोंचियोल्स की बात की जाए तो जो ये ब्रोंचियोल्स हैं, ब्रोंचियोल्स यहाँ आगे आपको फिगर में भी दिखाया हुआ है कि ब्रोंचियोल्स आगे डिवाइड हो जाते हैं ब्रांचेस और सब ब्रांचेस में lungs में। यहाँ देखिए ट्री लाइक स्ट्रक्चर है फिगर में, तो ये है हमारी ब्रोंचियोल्स या ब्रोंकियोल्स। ब्रोंकियोल्स हमारी जो है ब्रांचेस और सब ब्रांचेस में डिवाइड हो जाती है। अब जो एयर है वो ब्रोंकियोल्स से होती हुई पहुंचती है alveoli तक। alveoli की यहाँ आपको फिगर में दिखाया हुआ है, जो alveoli हैं ये बैलून लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि मिलियंस की, मिलियंस की जो है नंबर में हमारे lungs में प्रेजेंट होते हैं। तो ये क्या करते हैं, ये जो ब्लड है, ब्लड जो हमारी ब्लड है, ब्लड कैपिलरी, उसमें जो है ऑक्सीजन को मिक्स करते हैं और उससे जो हमारा ब्लड है वो हो जाता है ऑक्सीजनेटेड। अब ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचता है हार्ट तक। उसके बारे में हम ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम में पढ़ेंगे, जब हम ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम के बारे में बात करेंगे। अभी हम Respiration के बारे में बात कर रहे हैं। तो Respiration में क्या होता है, ब्लड जो है ऑक्सीजनेटेड होता है alveoli में, ऑक्सीजन मिक्स होती है ब्लड में, और जो सी ओ टू है जो हमारे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से lungs से जो हार्ट से जो lungs तक हमारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया था जिसमें सी ओ टू थी, तो alveoli क्या करती हैं, उस सी ओ टू को जो है उस सी ओ टू या डीऑक्सीजनेटेड ब्लड में ऑक्सीजन को मिक्स करती हैं और सी ओ टू को पहुंचाती हैं ब्रोंकियोल्स तक। तो ब्रोंकियोल्स से फिर वो सी ओ टू जो है trechea, लैरिंग्स, फेरिंग्स से होती हुई नोस्ट्रिल्स के थ्रू जो है बॉडी से बाहर निकाल दी जाती है। तो जो एक्सचेंज ऑफ गैसेस है वो हमारा प्रोसेस होता है alveoli में। अभी हमने पढ़े हमारे रेस्पिरेटर, human respiratory system के जो है मेन ऑर्गन्स, मेन पार्ट्स के बारे में। अब हम हमारे ब्रीथिंग मैकेनिज्म के बारे में पढ़ते हैं। तो ब्रीथिंग मैकेनिज्म में जो है दो पार्ट होते हैं, इन्हेलेशन और एक्सहेलेशन। तो इन्हेलेशन में क्या होता है, जब हम ब्रीथ करते हैं तो जो हमारी रिब्स हैं हम इनको लिफ्ट करते हैं, और लिफ्ट करने से क्या होता है, जो ये हमारा डायफ्राम है ये फ्लैट हो जाता है, जिससे कि जो हमारी चेस्ट कैविटी है वो लार्ज हो जाती है। और इस वजह से जो हमारे lungs हैं उनमें एयर को जो है वो सक कर लिया जाता है और alveoli जो है वो हमारी ऑक्सीजन से फिल हो जाती हैं और यहीं पर जो है गैसेस का एक्सचेंज होता है। मैंने आपको बताया था जो सी ओ टू है वो lungs की कैविटी में डिफ्यूज हो जाती है और जो ओ टू है वो हमारी ब्लड में डिफ्यूज़ हो जाती है। तो सांस लेने के बाद या इनहेल करने के बाद बारी आती है एक्सहेलेशन की। तो जब हम सांस छोड़ते हैं, ब्रेथ आउट का जो हमारा प्रोसेस है वो होता है, तो जो हमारी रिब्स हैं वो नॉर्मल फॉर्म में आ जाती हैं और नॉर्मल फॉर्म आने में से जो हमारा डायफ्राम है ये कॉन्वेक्स हो जाता है, जिससे कि जो हमारी lungs हैं ये भी अपनी नॉर्मल फॉर्म में आते हैं, जिससे कि ये एयर को पुश करते हैं और वो lungs से जो है बाहर की ओर जो है एयर हमारी पुश होती है और नोस्ट्रिल्स के थ्रू बॉडी से बाहर निकल जाती है। अब लेकिन जब भी हमारी नॉर्मल ब्रीथिंग जो साइकिल है इसमें कभी भी lungs से जो है सारी एयर या कंप्लीट एयर बाहर नहीं निकलती, कुछ एयर या कुछ अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन जो है या एयर है वो lungs में हमेशा प्रेजेंट होती है, जो कि ऑक्सीजन के एब्जॉर्प्शन में होती है।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.